चलिए माहौल बनाया जाए, क्या बात है। ओके जी, गुड जॉब। तो आज के अब इस सेशन में हम बात करेंगे इन्वेंट्री में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो मेजरली हम बात करेंगे इन्वेंट्री टेकिंग के बारे में। मन में सवाल होगा, सर प्रीवियस सेशन में हमने एक टॉपिक लिया था वेटेज वाला, वो रह गया, वो भी करेंगे। सर एडजस्टेड सेलिंग मेथड, अरे वो भी करेंगे। सर एडवांस क्वेश्चन लेने हैं क्या, वो भी करेंगे। तो बहुत पेशेंस के साथ बैठेंगे। एक रेगुलर बैच में आप जैसे पढ़ रहे होते हैं, आप ये एज्यूम कर लो कि हाँ फ्यूचर से एक स्टूडेंट है, बट आप मेरी एक ऑफलाइन क्लास में है जहां मैं कहीं और नहीं ध्यान रख रहा हूँ, मेरा पूरा फोकस तुम्हारे ऊपर है, तो तुम्हारे यहाँ दायित्व तो बनता है कि पूरा फोकस यहाँ रखो, हम पे ना रखो चलेगा। कंसेप्ट जो बता रहा हूँ उस पर पूरा पूरा ध्यान रहे, सो that भूलने जैसा कुछ भी ना रहे। आ जाइए शुरुआत करते हैं जरा। अभी रिसेंटली हमने इसकी बात करी है ना, जहां पर वेटेज इन्वेंट्री सिस्टम के लिए हमने कुछ ये मेथड्स बताए, आपने नोट भी करे होंगे डेफिनेटली। अगर मैं इसको और ज्यादा सिंप्लीफाई करना चाहूं तो मैं क्या बोलूंगा आपसे, सोचो। दो चीजों पर बात करी, क्लोजिंग इन्वेंट्री निकालने के लिए number of inventory in unit जितनी है multiplied by weightage average price. Sir weightage average price कैसे आएगा? जितना टोटल कॉस्ट अवेलेबल है सेल करने के लिए divide by total number of unit. थोड़ा इजी करते हैं, आ जाओ मेरे साथ, हेडिंग बनाओ, बहुत नए पेज लिखना, ठीक है। हेडिंग बनाओ और मजे करो तुम पढ़ाई में। लिखो जरा, हम बात कर रहे हैं वेटेज एवरेज कॉस्ट मेथड की। मेरे साथ चलो, ये इतना प्यार से सीखोगे ना, you like ओहो सर अकाउंट में तो मजा ही आ गया, ऐसा वाला वेटेज एवरेज कॉस्ट मेथड। एक बड़ी सिंपल सी चीज आपसे बोलूंगा, weightage rate calculated on purchase. हम एक दो कैसा होता है, हम रिसिप्ट करते हैं, इश्यू करते हैं, बैलेंस बचता है। मेरे साथ एक्शन करो, रिसिप्ट करते हैं, इश्यू करते हैं, बैलेंस बचता है। बैलेंस क्या है? क्लोजिंग। क्लोजिंग क्या है? इन्वेंट्री, उसी की वैल्यू निकालना है, है ना। तो वेटेज एवरेज कॉस्ट में सबसे पहला पॉइंट जो मुझे आपको बताना है, पहले तो आप वही नोट कर लो, थोड़ा दिल को तसल्ली रहेगी ना। जो वेटेज रेट, ध्यान से, वेटेज रेट जब भी कैलकुलेट होगा, समझो ना, जब कैलकुलेट होगा मतलब जब डिवाइड डिवाइड करेंगे तो इश्यू वाले में मत कर देना, बस कैलकुलेटेड ऑन परचेज। क्या ये बात सबको ध्यान रहेगी? नहीं रहेगी तो अब से रखो, ध्यान रखना चाहिए। तीन चीजें होती हैं, एक होता है रिसीविंग, एक होता है इश्यू, एक होता है बैलेंस। बैलेंस में बुद्धि नहीं लगानी, इश्यू में बुद्धि नहीं लगानी, वो जो रेट प्रीवियसली आया होगा इश्यू उसी रेट से कर देंगे, ठीक है। बट यस, हमारा फोकस कहाँ होना चाहिए, जब हम परचेज कर रहे होंगे तो परचेज करते वक्त हमें वेटेज एवरेज रेट निकालना है। अब मन में सवाल, सर कैसे करेंगे? तो मैंने क्योंकि परचेज की बात करी है तो प्राइमरीली मैं आपको सिर्फ इतना बोलूंगा, आप मेरे साथ कुछ इस तरीके से लिख लीजिए, ध्यान देते चलिए, मजा आने वाला है।
जब आप परचेज करेंगे तो मैं जो पूछ रहा हूँ उस पर सुनना, जब आप परचेज करेंगे तो क्या आपकी यूनिट पहले से कुछ रही होगी, उस यूनिट का पहले से कुछ अमाउंट रहा होगा, हाँ या ना रहा होगा ना। जब आप परचेज करेंगे तो क्या आपकी यूनिट इंक्रीज कर जाएगी? बोलो ना हाँ, बैठे का हो, हाँ हो जाएगी। अच्छा, जब यूनिट इंक्रीज हो जाएगी तो क्या अमाउंट भी इंक्रीज हो जाएगा? अरे तुम्ही को हाँ बोलना है, जहां भी बैठो देश में बोलो यस सर हो जाएगा इंक्रीज। हमने कहा जी ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगर ऐसा हो जाएगा तो क्या हम ये कह सकते हैं कि यहां पर टोटल यूनिट कितनी अवेलेबल है वो हमें पता लगी सेल करने के लिए? आपने कहा हाँ। अच्छा, क्या यहां पर हम ये कह सकते हैं कि टोटल अमाउंट कितना अवेलेबल है ये पता लग गया क्या हमें सेल करने के लिए? आपने कहा हाँ जी बिल्कुल पता लग गया। तो हमने आपसे कहा मेरे भाई अगर हमें ये पता लग गया तो हमें अब क्या करना चाहिए? हमें मेथड लगा देना चाहिए। सर कौन सा मेथड लगाएं सर? मेरी बात सुनो, जब आप ये लिख रहे थे ना, ये जो बड्डा सा लिख रखा है, क्या लिखा हुआ है पढ़ो जरा, total cost of goods available for sale, total cost of cost cost cost, total cost of goods available for sale, थोड़ा पीछे आओ, divide by total number of units available for sale, आ जाओ फिर से आओ, total number of, total number of units available for sale. Sir क्या करना है सर? तो आ जाओ यारो, आप लिखो, क्या क्या लिखो, आपको ये कैलकुलेट करने को बोला जा रहा है ना, वेटेज एवरेज रेट कैसे निकलेगा यार? सिंपल हो गया ना काम आपके लिए। आप क्वेश्चन कहीं से भी और लाइक कि सुपरमैन है हम लोग, अपन फ्यूचर सीए वाले साहब उड़ा देंगे। Total amount divided by total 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 unit, हाँ या ना? सोचो सोचो सोचो, total amount divide by total unit, ऐसा करने से रेट मिल जाएगा। मन में प्रश्न होगा सर रिसीव होता है, इश्यू होता है, बैलेंस होता है, तो उन प्रश्नों का जवाब मैंने पहले दे दिया कि weightage rate always calculated on purchase. तो मन में सवाल आएगा तो सर वो सेल का क्या करेंगे? मैं जवाब देता हूं, इधर आओ। सेल के लिए, सेल मतलब इश्यू, सेल के लिए जो प्रीवियसली रेट कैलकुलेट हुआ होगा वही अप्लाई कर देंगे। करके देखें, चलो उसी क्वेश्चन में चलते हैं जो इतना ताबड़तोड़ लगा रखा है। अरे तुम्हें मजा नहीं चाहिए ना भाई, लगना चाहिए को पढ़ा रहा है तुमको। इसी क्वेश्चन में आओ, थोड़ा क्वेश्चन क्लीन कर लें, फील आए कि हाँ भाई पढ़ रहे हैं। ओके ओके ओके, जे बात थोड़ा सेव कर लें, ऐसे अच्छा लगना चाहिए ना, नया नया प्रश्न लगा रहे हैं। तो एक बार समझते हैं कि हमें क्या क्या करना है। हमें ये पता होना चाहिए डेट क्या है, हमें पता होना चाहिए पर्टिकुलर के अंदर में परचेज क्या है और इश्यू क्या है, बोले तो परचेज क्या है और सेल क्या है। तो ये दो बातें पता लगने के बाद दो कॉलम हमारे बनी गए। अब हमें तीन चीजों पर काम करना होता है, रिसिप्ट कितना, इश्यू कितना, बैलेंस कितना। हाँ या ना? रिसिप्ट कितना, इश्यू कितना, बैलेंस कितना। रिसिप्ट इश्यू बैलेंस के अंदर भी तीन तीन चीजें चलेंगी। कौन कौन सी चलेंगी सर? रिसिप्ट इश्यू बैलेंस में क्वांटिटी, रेट, अमाउंट। आ जाओ साथ चलो, फोकस फोकस फोकस। थोड़ा ज़्यादा गैप नहीं लग रहा है यहाँ पर, कोई दिक्कत ना है, हम हथियार का उपयोग करेंगे। आ जाओ मेरे साथ, चलो मेरे साथ। पहले कॉलम बनाना बहुत ध्यान से है ना, क्योंकि बड़े सुकून से आप सीखने वाले हैं, कुछ नहीं, लेकिन क्या है ना, एक क्वेश्चन लगवा दूंगा ना तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस एकदम नेक्स्ट लेवल होगा कि सर अब चाहे जहां से क्वेश्चन आ जाए, और सच में होगा, होना चाहिए। इसीलिए इतना प्यार से सिखा रहा हूँ कि तुम सीख जाओ यार, है ना। खत्म करो ये जर्नी CA Foundation की, कब तक जूझोगे। चलिए मेरे साथ आइए। पहला कॉलम हमें किस चीज़ का चाहिए? पहला कॉलम हमें डेट का चाहिए। हमने कहा जी डेट बन गई। दूसरा कॉलम हमें किस चीज़ का चाहिए? दूसरा कॉलम हमें पर्टिकुलर का चाहिए, जहां पर हमें बता पाएं कि हमने परचेज किया है कि सेल किया है, रिसिप्ट किया है कि इश्यू किया है। दो कॉलम मिल गए। तीसरा कॉलम हमें किस चीज़ का चाहिए? हमने कहा जी रिसिप्ट का चाहिए। रिसिप्ट के अंदर में हमें यूनिट, यूनिट पता होनी चाहिए, हमें रेट पता होना चाहिए, उसका अमाउंट पता होना चाहिए। हमने कहा जी बहुत बढ़िया, ये भी हो गया। अगला कॉलम हमें किस चीज़ का चाहिए? हमें इश्यू का चाहिए। जनाब इश्यू में हमें क्या पता होना चाहिए? यूनिट पता होनी चाहिए, रेट पता होना चाहिए और अमाउंट पता होना चाहिए। हम कहा जी सर ये भी समझ आ गया। लास्ट कॉलम हमें किस चीज़ का चाहिए? बैलेंस का चाहिए। बैलेंस में क्या होना चाहिए? यूनिट पता होनी चाहिए, यूनिट पता होनी चाहिए, रेट पता होना चाहिए, अमाउंट पता होना चाहिए। मैं बार बार बोलता हूँ, तुम भी बोला करो, समझो बातों को। बोले तो हमें क्या क्या जानना है? क्वांटिटी पता हो, रेट पता हो, अमाउंट पता हो, क्वांटिटी पता हो, रेट पता हो, अमाउंट पता हो, क्वांटिटी पता हो, रेट पता हो, अमाउंट पता हो। मैं तो इवन इस पर भी तैयार हूँ कि मैं तुम्हें यहाँ पर वर्किंग नोट करके दिखा दूँ। आ जाओ मेरे साथ, क्योंकि मॉड्यूल में नहीं है ना, मैं तुम्हें सिखा दूंगा अगर, तो तुम एग्जामिनेशन में वर्किंग नोट के नाम पे लिख सकते हो। तुम्हें लगता है दस नंबर क्वेश्चन आ गया है, वर्किंग नोट करने की जरूरत है, सब कुछ कैलकुलेटर पे थोड़ी करोगे, कर दो, कौन मना कर रहा है, नंबर पूरे चाहिए बस, ठीक है ना। फॉर्मेट वाला काम करेगा। शुरुआत करते हैं, शुरुआत करें। बहुत सारा बैक जाना पड़ेगा भाई, बट कोई दिक्कत ना है। चलो क्वेश्चन दूर है ना, बट कोई इशू नहीं है। फोकस करेंगे मेरे साथ और एक एक करके पिक करेंगे। चार तारीख को क्या हुआ, पांच तारीख को क्या हुआ, दस, चार, पाँच, दस, ग्यारह, पहले डेट सारी नोट कर लेते एक साथ, है ना। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ।
चलो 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 चलो, ओके, पहले एक साथ सारी डेट नोट करते हैं। चलो मेरे साथ आ जाओ, फोकस करो, बाकी जो इंक्रीज होना वो इंक्रीज कर लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं, अभी थोड़ा साफ सुथरा रखें। चलो दिसंबर चार को जैसा जैसा बोलते जाएं वैसा वैसा करते हैं, कोई लोड नहीं लेना। दिसंबर चार को इन्होंने करा है परचेज, हमने कहा जी ठीक है, कितनी क्वांटिटी का? इन्होंने कहा था नौ सौ क्वांटिटी का, पचास रुपये का रेट लगाया था तो पैंतालीस हज़ार हुआ था। हमने कहा जी ये तो हमको याद हो गया। इशू नहीं किया तो इशू नील रखा, तो बैलेंस कितना बचा, जितना परचेज किया था पूरा पूरा अमाउंट बैलेंस तो बच ही जाना है। हम ले आए, हमने कहा जी नौ सौ पचास रुपये के रेट से पैंतालीस हज़ार हो गया जी, बहुत बढ़िया, यहाँ तक काम ठीक है। फिर दिसंबर पाँच को हमने इशू कर दिया था कितनी कितनी यूनिट करी थी, पाँच सौ यूनिट पचास के रेट से। हमने लिखा इशू, अभी क्वेश्चन पे आऊँगा, तो परचेज तो है नहीं, इशू है पाँच सौ यूनिट पचास रुपये के रेट से कितना होगा, पच्चीस हज़ार। मुझे एक बात बताओ, बहुत ध्यान से चलना है ना, बहुत ध्यान से। पैंतालीस हज़ार तो वहाँ पर स्टॉक अवेलेबल था, बहुत ध्यान से चले, अमाउंट के साथ चले मजा आएगा। पैंतालीस हज़ार का स्टॉक था जिसमें से पच्चीस हज़ार का स्टॉक सेल आउट हो गया, तो जनाब कितने का स्टॉक बचा, सोचो सोचो सोचो। पैंतालीस हज़ार में से पच्चीस हज़ार निकल गया, कितने का स्टॉक बचा? हमने कहा जी पच्चीस हज़ार का। बच्चे के मन में प्रश्न आया, सर कैसे कैसे कर रहे हैं? अरे सुनो ना, नौ सौ क्वांटिटी जिसमें से पाँच सौ क्वांटिटी इश्यू हो गई, तो क्वांटिटी कितनी बची, चार सौ। रेट तो सेम है, अभी वेटेज एवरेज निकाला नहीं। सर क्यों नहीं निकाला आपने सेल पर? कंसेप्ट क्या दिया था, weightage average price method always calculated on purchase. याद आ रहा है क्या? याद आ रहा है क्या? सेल पे निकालते नहीं, सेल पे जैसा जैसा बोले वैसा वैसा कर दो। या फिर मैंने क्या बोला, सेल पे अगर आपके पास सेल पे जो इससे ठीक प्रीवियस, मतलब इस क्वेश्चन लगाते हो तो मान लो यहां पर कोई वेटेज रेट कैलकुलेटेड होता तो हम यहां पर वो अप्लाई कर देते। क्या इस क्वेश्चन में है? जवाब है नहीं, तो हमने अभी फिलहाल नहीं किया, आगे करेंगे जरूर। अच्छा यहां तो हो गया, चार और पांच तारीख हो गई, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। मैं क्वेश्चन को ऐसे देख ले रहा हूँ, आप भी देख ही लो। चार हो गया, पांच हो गया, दस तारीख को चार सौ यूनिट परचेस किया पचपन के रेट से, ठीक है, दिल खुश करके चलो। दस तारीख को चार सौ यूनिट परचेस किया पचपन के रेट से, आ जाओ मेरे साथ, चलो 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 चलो। दस तारीख को चार सौ यूनिट परचेस किया पचपन के रेट से, तो ट्वेंटी टू थाउजेंड हो गए। बहुत बढ़िया, बहुत प्यार से चलो। दिसंबर दस क्या करा, परचेज। अब मैं आपको चाह रहा हूं कि यहीं से मैं वर्किंग नोट बताना शुरू कर दूं, भाई साहब मजा आ जाएगा, सीरियसली बता रहा हूं। आ जाओ मेरे साथ, चलो बहुत ध्यान से ना, हम पहले स्टेप पे जा रहे हैं। अब जैसे जैसे बताने की कोशिश करूँ प्लीज वैसे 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 समझिएगा, सो that जो कुछ भी मैं आपके दिमाग में डालना चाह रहा हूं वो उसी लेवल पर जाए। फोकस करो। हम बात कर रहे हैं किस डेट पर, रुको यार, आ जाओ तो। वेरी गुड हम बात कर रहे हैं दिसंबर दस, हमने कहा जी ठीक है, चले हमने लिखा, मेरे साथ लिखो, ये एग्जामिनेशन में करो नहीं करो it's completely up to you, लेकिन हाँ कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए। दिसंबर दस को हमारे पास बैलेंस कितना था, जरा देखो दिसंबर दस को बैलेंस कितना था, पच्चीस हजार, हाँ या ना, था अवेलेबल? बच्चा कहता हाँ था, हाँ। तो मेरी बात सुनो, बाईस हजार का ये अवेलेबिलिटी हमें साफ साफ दिख रही है, जिसको लेके हम बहुत खुश हैं। तो क्या ये पच्चीस हजार होगा? पहली बात तो पचास इंटू चालीस, सोचो सोचो सोचो, जवाब है नहीं। तो पहले तो इसको बीस हजार कर लो, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, बीस हजार कर लो। तुम्हारे मन में डाउट आएगा सर वो माइनस वाला क्या हुआ, माइनस भी गलत ही लिखा था, पैंतालीस हजार में से पच्चीस हजार माइनस होगा तो बीस हजार ही बचेगा, चार सौ इंटू पचास रेट से बीस हजार ही आएगा, करेक्शन करना। अब बढ़ते हैं, तो जरा देखो हमारे पास दिसंबर दस को बैलेंस कितने का था, दिसंबर दस का परचेज करने से पहले बैलेंस कितना था, आ जाओ इधर, तो बैलेंस था बीस हजार, ठीक है। दिसंबर दस को परचेज हमने कितने का किया, बहुत ध्यान से चलो, परचेज कितने का किया, बाईस हजार। फोकस करते चलना, क्या हम ऐसा कह सकते हैं? चलो चलो चलो, टोटल अमाउंट हमारे पास आया फोर्टी टू थाउजेंड, जल्दी बोलो क्या हम ऐसा कह सकते हैं? यस। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, दिसंबर दस से पहले हमारे पास कितनी यूनिट अवेलेबल है, सोचो सोचो सोचो, बैलेंस में चार सौ यूनिट हम पर हैं, हमने कितनी यूनिट और परचेज कर ली? वर्किंग नोट पर आओ, वर्किंग नोट पर आओ। अब यूनिट वाली बात भाई, total unit upon total amount upon total unit है ना, करते हैं ना यार इसको। तो पहले एक बार चेक करते हैं कि यूनिट बैलेंस कितनी थी, कितनी यूनिट बची हुई थी हमारे पास। तो बैलेंस यूनिट थी हमारे पास चार सौ, और कितनी यूनिट हमने परचेज कर लिया मेरे भाई, वो भी चार सौ। तो क्या अब हम ये कह लें, मैं आपको इतना डिटेल में बता रहा हूँ इसकी ज़रूरत सच में नहीं है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरा फ्यूचर सीए का हर एक स्टूडेंट इस कंसेप्ट को इस लेवल पर सीख कर जाए कि एग्जाम में जहां से मर्जी क्वेश्चन दे आपको आना चाहिए। अमाउंट पता लग गया, ठहरो, और यूनिट पता लग गई, हमें दोनों चीज़ पता लग गई है क्या? अमाउंट पता लग गया और हमें यूनिट पता लग गई। तो हमें क्या जानना होता है, दिसंबर दस को हमें जानना है वेटेज एवरेज रेट कितना होगा, total up amount upon total unit, यही तो होता है, नहीं यही तो होता है total amount upon total unit. चलो आ जाओ, forty two thousand divide by eight hundred, answer आ रहा है फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। तो क्या पहले कैलकुलेशन को आप सबने सीख लिया? कैलकुलेटर अलाउड एग्जाम में मोबाइल, इस बात का ध्यान रखना। वापस से चलते हैं, दिसंबर दस तक हम लोगों ने कर ही लिया, थोड़ा और आगे बढ़िए आइए, फिर से चलो दिसंबर दस के बाद क्या, दिसंबर ग्यारह को फिर से परचेज कर लिया तीन सौ यूनिट, दिसंबर ग्यारह को परचेज कर लिया तीन सौ फिफ्टी फाइव के रेट से। ओके आइए, चलो चलो चलो, फोकस करते चलो, बड़ा बहुत आसान है ये। दिसंबर ग्यारह को आओ, परचेज करो तीन सौ यूनिट पचपन यूनिट से मल्टीप्लीकेशन लिख लो पहले जरा। तो मल्टीप्लाई कर लिखा तो कितना आएगा ये? सोलह हज़ार पाँच सौ, है ना? सोलह पाँच सौ आ रहा है। मन में सवाल होगा सर वो ऊपर वाला आपने किया नहीं सर। भाई तुम्हारे मन में सवाल जैसे कूद के बाहर आ ही जाना है, करते हैं ना, ठहरो। अभी हमने यहाँ रेट निकाल लिया था ना, पहले ऊपर वाला कर दूं, यहाँ रेट निकाला था फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो मन में सवाल था दिसंबर दस को कुछ इश्यू हुआ क्या? जवाब है नहीं। बैलेंस बचा है क्या? जवाब है हाँ। कितना बैलेंस बचा है बोलो ना मेरे साथ, कितना बैलेंस बचा है? अभी निकाला है, कितना बैलेंस बचा है? आठ सौ यूनिट। किस रेट से? फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। अच्छा तो आठ सौ यूनिट फिफ्टी टू पॉइंट फाइव कितना आएगा? तो जवाब है फोर्टी टू थाउजेंड। अच्छा अब मान लो कोई बच्चा कहता है सर ये कैसे हुआ सर, हम थोड़ा इजी करो, तो बीस हजार स्टॉक पहले से था, बाईस हजार का और खरीद लिए तो कितना होगा? Forty two thousand. But weightage average है तो हमें मेथड से चलना पड़ेगा। अब इस वाले पे चलते हैं। ग्यारह तारीख में परचेज किया तीन सौ यूनिट, इश्यू तो किया नहीं कुछ, तो अब इसका हमें रेट पहले निकालना होगा ना। तो मेरे साथ हो ना, समझते चलना, बहुत ध्यान से, बड़े प्यार से सीखेंगे। आ जाओ, जल्दी है ही नहीं है हमें कोई, तो मैं पूरा सिखा के जाएंगे। You are like कि अकाउंट ऐसे पड़ जाती है, है ना। सबसे पहले जानते हैं हमारे पास बैलेंस कितने का था। जब हम ग्यारह दिसंबर में शिफ्ट हुए तो ग्यारह तारीख से ठीक पहले हमारे पास बैलेंस कितने का था? फोर्टी टू थाउजेंड। अच्छा तो हमने लिख लिया भाई फोर्टी टू थाउजेंड का बैलेंस था, ठीक बात है क्या। फिर हमने परचेज कितना कर लिया, तो परचेज हमने कर लिया सोलह हज़ार पाँच सौ का, हाँ या ना, परचेज किया सोलह पाँच सौ का। अच्छा यूनिट आठ सौ थी और तीन सौ यूनिट और परचेज कर ली। इधर आओ, इधर लिखो बैलेंस, आठ सौ यूनिट थी और कितनी यूनिट परचेज कर ली है? तीन सौ यूनिट और परचेज कर ली। ठीक बात है क्या, सही जा रहे हो, खुश हो? <laughs> यूनिट इधर क्या है, अमाउंट ऐड करो, ऐड करो, तो एक हज़ार एक सौ यूनिट इसको ऐड करो, पाँच सौ आठ, fifty eight thousand five hundred. मेरे साथ आओ और उड़ा दो, करो ना, fifty eight thousand five hundred divided by divide by ग्यारह सौ। रेट आ रहा है, क्या करा हमने, fifty eight thousand five hundred divide by एक हज़ार एक सौ, तो रेट आ रहा है fifty three point one eight. तुम देखना ऐसा fifty three point one eight eight, तो fifty three point one eight कर लो, कोई लोड नहीं है। ये हो गया जी, बैक आओ <laughs> करते चलो बस, है ना। इधर गए, हमने लिखा fifty three point one eight, यही तो आ रहा था, fifty three point one eight. Unit कितनी बाकी है, देखो यहाँ लिखा हुआ है ग्यारह सौ, इधर आओ लिखो एक हज़ार एक सौ। कुछ अलग कर रहे हैं? नहीं, अलग नहीं करना, हमें बस वेटेज का रेट बताना, बाकी अमाउंट कॉलम में फोर्टी टू थाउजेंड था, सोलह पाँच सौ आया, तो कितना पैसा होना चाहिए, फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड, वो लिख दो, कोई लोड ही नहीं है, फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड।
दिसंबर 11 तक की कहानी पूरी, और आगे चलो। दिसंबर 11 के बाद इधर 20 है तो फिर 19 लो। दिसंबर 19 को 200 यूनिट साठ रुपए के रेट से, दिसंबर 19 200 यूनिट साठ रुपए के रेट से, बहुत बढ़िया, शाबाश। आ जाओ दिसंबर 19 परचेज लिखो, दो सौ यूनिट साठ रुपए के रेट से कितना होगा, बारह हज़ार। आप मेरे से अगर ये जानना है सर यहाँ पैसा कितना होगा, तो अट्ठावन पाँच सौ दिख रहा है, बारह हज़ार ऐड कर दो, सत्तर हज़ार पाँच सौ ले भैया लिख दिया, खुश रहे। इशू कुछ किया नहीं। सवाल क्या है, वेटेज का रेट निकालना, बड़े प्यार से सीखेंगे। हमें अमाउंट तो पता होना चाहिए, मालूम चल गया है ना, कैसे, इधर आओ तीसरे नंबर पर चलो, दिसंबर 19, अभी तक तो सीख गए होगे बट फिर भी ये वाला भी करके बता रहा हूँ, ध्यान दो। बैलेंस कितना बचा हुआ है, बैलेंस बचा है अट्ठावन पाँच सौ, तो हमने लिखा बैलेंस fifty eight thousand five hundred. कितना परचेज किया अमाउंट में, 200 यूनिट साठ रुपये के रेट से, मतलब बारह हज़ार। क्या ये बात ठीक है, आ गया सत्तर हज़ार पाँच सौ। ठीक है, इधर आते हैं, बैलेंस यूनिट के लिए काम करते हैं। चलो फोकस करो, यूनिट बैलेंस कितनी यूनिट थी, बैलेंस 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 चलते चलो, बैलेंस थी एक हज़ार एक सौ यूनिट। कितनी यूनिट परचेज किया, 200 यूनिट परचेज किया साठ रुपए के रेट से, जब ही तो बारह हजार आया था, तो कितनी यूनिट हो गई, एक हज़ार तीन सौ। क्या ये बात ठीक है। अब बच्चे को जानना है वेटेज एवरेज रेट क्या होगा, फॉर्मूला क्या दिया था, total amount divide by total unit. आ जाओ मेरे साथ, सत्तर हज़ार पाँच सौ डिवाइड बाई एक हज़ार तीन सौ, ओके, सत्तर पाँच सौ डिवाइड बाई एक हज़ार तीन सौ, ग्यारह फिफ्टी फोर पॉइंट टू थ्री, ठीक है, लगाओ फिफ्टी फोर पॉइंट टू थ्री। चलो इधर आ जाओ, इधर चलते हैं। रेट क्या है फिफ्टी फोर पॉइंट टू थ्री, और क्रॉस चेक करने का बड़ा प्यारा तरीका, मल्टीप्लाई करके चेक कर लो। ग्यारह सौ यूनिट तुम पर अवेलेबल थी, दो सौ यूनिट और परचेज कर ली, तो यूनिट हो कितनी गई, तेरह सौ। अब इसको क्रॉस चेक करो, कैसे करोगे, तेरह सौ यूनिट मल्टीप्लाइड बाई fifty four point two three कितना है, सत्तर हज़ार चार सौ निन्यानवे, तो वही वैल्यू निकल जाएगी, तो वो आपका वही बनेगा सत्तर पाँच सौ में। तुम टेंशन मत आना कि सर सत्तर चार सौ निन्यानवे एक रुपये छूट रहा है, पॉइंट का डिफ्रेंशिएशन लिया जाएगा। दिसंबर उन्नीस भी कर लिया हमने, वापस से चलते दिसंबर बीस में क्या हुआ है, बहुत ध्यान से चलना, टेंशन लेना ही नहीं। दिसंबर उन्नीस तक कवर कर लिया, दिसंबर बीस में सेल कर दिया छह सौ यूनिट, रेट नहीं दिया ना, कंसेप्ट क्या दिया कि जो प्रीवियसली कैलकुलेटेड होगा उसे मल्टीप्लाई मारो 600 यूनिट को। आ जाओ मेरे साथ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, वेटेज एवरेज में है, हाँ जी वेटेज एवरेज में है। चलो दिसंबर बीस छः सौ यूनिट लिखो मेरे साथ, दिसंबर बीस इश्यू किया है, ओ ओ ओ परचेज नहीं किया है, इश्यू किया है 600 यूनिट। सवाल यह है सर वो जो 600 यूनिट किस रेट से हम दे रहे होंगे? मैंने क्या बोला था, सेल्स के लिए प्रीवियसली कैलकुलेटेड यूनिट। उठाओ इसको, 54.23 मल्टीप्लाई करो, याद रहे कैलकुलेटर अलाउड है कि मोबाइल नहीं। तुम्हारे दिल में होगा सर आप क्यों कर रहे हैं, नहीं अवेलेबल इस टाइम, इसलिए ऐसा हो रहा है। 32,538 जो प्रीवियसली रेट होगा वही चार्ज हो जाएगा। मैं हाईलाइट कर दे रहा हूँ, जो प्रीवियसली रेट कैलकुलेटेड होगा सेल्स फिगर में वही चार्ज हो जाएगा, ऐसी टेंशन नहीं लेना। अब 70,500 का बैलेंस था जिसमें से ये इश्यू हो गया, तो 70,500 माइनस 32,538, बैलेंस कितना आ रहा है? ध्यान से चलते चलना, टेंशन नहीं लेना बिल्कुल भी। बैलेंस कितना आ रहा है? 37,962। तो मन में टेंशन होगा सर इसको कैसे करेंगे, बड़े प्यार से सीखो। 1300 यूनिट थी, 600 यूनिट सेल हो गई, तो कितनी यूनिट बची होगी? 700। किस रेट से? वही वाला 54.23, क्रॉस चेक कर लो तुम, ठीक है। हमने कहा तक बताया तीन, एक वर्किंग नोट और ले लूँ ना, रुक जाओ रुक जाओ, पूरा सिखाऊंगा तुम्हें। चौथे पे चलते हैं। हमने इश्यू करा 600 यूनिट, ठीक है, ओके रिपोर्ट है। तो हमने क्या करा, बैलेंस पहले चेक करा। बैलेंस हम पे कितने का था? बैलेंस 70,500, इधर आओ, बैलेंस अमाउंट में देखा और यूनिट में देखा, ये बढ़िया लग रहा है यार, ये अच्छा है। यूनिट में देखा थोड़ा शॉर्ट हो जाएगा ना, कॉस्ट अकाउंटिंग हम लोग ऐसे तो कराते हैं। 70,500 का अमाउंट का बैलेंस है 1300 की यूनिट पर, और माइनस करो, इश्यू हमने कर दिया 600 यूनिट, अमाउंट तो हमने अभी कैलकुलेट कर ही लिया था 600 यूनिट का, 600 यूनिट का 32,538, 32,538 माइनस कर दो, क्या कर रहे हो, माइनस कर दो, तो कितनी यूनिट बच गई? 700 यूनिट, इसको ही माइनस करो। अरे करो भैया, हालांकि लिख चुका हूँ, बस सत्तर पाँच सौ माइनस थ्री फाइव, सॉरी सत्तर पाँच सौ minus three two five three eight, thirty seven thousand nine hundred sixty two, thirty seven thousand nine hundred and sixty two. यही बात हम लोगों ने यहाँ पे लिख दी। क्या यहाँ तक बात ठीक है? दिसंबर 20 तक डन कर लिया। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, सीखो तो पूरा सीखो, चिंदी चोरी क्यों करनी। दिसंबर 20 हो गया, अब 20 के बाद 28 को परचेज करा है 800 यूनिट, रेट छोड़ दो, 800 यूनिट 47 के रेट से, 800 यूनिट 28 को ना 800 यूनिट 47 के रेट से आ जाओ।
दिसंबर 28 परचेज 800 यूनिट 47 के रेट से, मल्टीप्लाई करो 800 यूनिट 47 के रेट से thirty six seven thousand six hundred यही आ रहा है, ठीक है। इश्यू कुछ करा नहीं, सवाल है बैलेंस क्या बचा होगा। मुझे एक बात बताओ, बैलेंस की बहुत ध्यान से मुझे एक बात बताओ, इस कंडीशन में जाने के लिए हमें क्या क्या पता होना चाहिए? बैलेंस कितना है, बैलेंस पता है, कितनी यूनिट बैलेंस है वो भी पता है, दोनों को उठा लो, नहीं करते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ये कब कर रहे हैं हम लोग? ये कर रहे हैं हम लोग परचेस दिसंबर 28 को, दिसंबर 28 को कितनी यूनिट परचेज कर रहे हैं भाई? 800 यूनिट 47 के, ठीक है, कोई दिक्कत रहा है। तो एक बार चेक करते हैं कि हमारे पास इस मोमेंट तक यूनिट कितनी थी और हमारे पास अमाउंट कितना था। ऊपर ही लिखा है दो, 700 यूनिट थी, अमाउंट 37,962 था। हमने कहा जी बहुत बढ़िया। तब एक सवाल मन में आया है ना, बहुत ध्यान चलते चलो, सवाल मन में आया कि इसके हम बैलेंसेस को लेके कैसे जाएंगे। तो हमने कहा जी 800 रुपये का रेट लगा दो, क्या ही लोड लेना है, 800 का रेट लगाओ इसमें। हमने कहा जी ठीक है लगा देंगे। 800 यूनिट परचेज करा है ना, 800 यूनिट परचेज करा है। अगले पॉइंट पर चलते हैं, जो 800 यूनिट खरीदी गई है, 800 यूनिट जो खरीदी गई उसका रेट 37,600 पे करा है, यही तो, तो 37,600 भी प्लस करो। आ जाओ मेरे साथ, इधर आओ, 37,600, चलो प्लस करते हैं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। 37,600 प्लस 37,962, बैलेंस आ रहा है, बैलेंस आ रहा है 75,562, इधर आ रहा है 1500 यूनिट। ठीक बात है क्या? ये हमें क्या निकालना है, परचेज पे रेट निकालना है, बता रखा है weightage average rate total amount, हाँ या ना, डिवाइड बाई टोटल यूनिट, हाँ या ना, कर दो डिवाइड बाई 1500 रेट। अरे क्या हो गया ये, 75562 डिवाइड बाई 1500, रेट आ रहा है 50.374, तो 50.37 ले सकते हैं हम लोग, हाँ या ना, कितना fifty point, fifty point three seven. समझते हैं अमाउंट में 75,562, चलो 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 चलो, ओहो हो, सेव कर लो, थोड़ा सा लाइट का रिफ्लेक्शन दिखा मेरे को, ऐसा भाई लाइट ना चले। 75562 अमाउंट में है, 75562 अमाउंट में है, यूनिट 700 थी, 800 और आई तो कितनी हो गई 1500। अमाउंट रेट क्या निकला 50.37, 28 वाला डन करा हमने, 29 को सेल करा है तो प्रीवियस फिगर से सेल कर देंगे। 29 को 500 यूनिट सेल करा इन्होंने, आ जाओ ट्वेंटी नाइन को 500 यूनिट दिसंबर ट्वेंटी नाइन को इश्यू करा है 500। ओ ओ ओ परचेज में क्यों लिख रहे हो, परचेज है नहीं, इश्यू करा है 500 यूनिट। सवाल है किस रेट से, तो ठीक प्रीवियस वाले रेट को ले लेते हैं। सेल में, सेल में रेट कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं होती। मन में प्रश्न होना चाहिए सर क्यों नहीं होती, अरे जो सेल करो तो जो प्राइस पहले लग रखी उसी प्राइस पे हो जाएगी, परचेज करने में निकालना पड़ता है ना भाई। तो पच्चीस हज़ार एक सौ पचासी क्या करना है, ये बैलेंस दिख रहा है, हाँ है ना, ये बैलेंस दिख रहा है, इसमें से इसको माइनस कर दो बस। आओ करके चेक करते हैं। Seven five five six two minus twenty five one eight five, balance जाना चाहिए, बैलेंस जाना चाहिए पचास हज़ार तीन सौ सत्तर रुपये, ये आ रहा है, ठीक है। अब एक सवाल है, सवाल क्या है, सवाल ये है कि हम पे कितनी यूनिट अवेलेबल है। मेरी बात सुनो, कितना इशू किया 500 यूनिट, हम पे कितनी यूनिट थी, वाह मेरे भाई कितनी यूनिट थी 1500, तो 1500 में से 500 यूनिट चली गई, कितनी यूनिट बची 1000, किस रेट से बची 50.37। तो क्या दोनों का मल्टीप्लिकेशन आ रहा है? आंसर is 100% yes, कोई थॉट कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए, समझ गए। तो वेटेज।